हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। आज था फर्स्ट ऑफ सितंबर, महीने का पहला दिन, एंड आज ही मार्केट ने एक फॉल्स ब्रेकआउट दिखाया है, बट जिसको हमने आइडेंटिफाई बहुत अच्छे से कर लिया था। Bank Nifty slightly gap down खुली थी एंड वहां से कंटिन्यूसली फॉल करती है एंड उसने 10 बजे अपना प्रीवियस डे लो ब्रेक किया था। वेल, सेटअप के हिसाब से बहुत अच्छा ट्रेड था। यहाँ पे 10 बजे वाली कैंडल में एक शॉर्ट की ट्रेड ली जाती एंड स्टॉप लॉस भी अगर आप देखेंगे देन स्टॉप लॉस अगर इस कैंडल के ऊपर रहता तो भी बहुत ज्यादा बड़ा स्टॉप लॉस नहीं था, 60-65 पॉइंट का स्टॉप लॉस था banknifty में। हर चीज एकदम परफेक्ट थी, लेकिन फिर भी हमें यहाँ पे ट्रेड नहीं लेना था बिकॉज ये फॉल्स ब्रेकआउट था। वेल, मैं इसको फॉल्स ब्रेकआउट क्यों कह रहा हूँ? बिकॉज फॉल्स ब्रेकआउट का मतलब होता है कि जब भी कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट या रेसिस्टेंस होता है, अगर मार्केट उसको ब्रेक करती है देन सभी रिटेल ट्रेडर्स को लगता है कि वहां से एक बहुत अच्छी मूव आ सकती है। एंड वैसा ही आज हुआ कि जो प्रीवियस डे लो होता है that acts as a very important support, and जो 10 बजे वाली कैंडल है उसने प्रीवियस डे लो ब्रेक किया, मतलब बहुत सारे रिटेल ट्रेडर्स को लगा होगा कि अब मार्केट ने बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक किया है, इसका मतलब यहां से मार्केट फॉल कर सकती है। बट उसके बाद क्या होता है, एग्जैक्टली अगली कैंडल से ही मार्केट कंटिन्यूसली रिवर्स हो जाती है एंड सिर्फ कुछ मिनटों में ही आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है महीने के पहले दिन ही। वेल, ये इसीलिए होता है बिकॉज मैं हर बार बताता हूं आपको nifty banknifty दोनों ही ट्रैक करने चाहिए। मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि कितने लोगों ने cpr के साथ ट्रेड किया था एंड उन्होंने ये वाली चीज ऑब्जर्व की है या उन्होंने इस वाली चीज पे गलती की थी। वेल, यहाँ पे 10 बजे वाली एग्जैक्टली कैंडल के एंड पे आपको banknifty में ट्रेड नहीं करना था। उसका सिंपल सा लॉजिक है nifty. अगर मैं आपको nifty दिखाऊंगा 10 बजे वाली कैंडल, आपको एकदम क्लियर हो जाएगा। वेल, अब आप खुद देखिए 10 बजे वाली कैंडल nifty कहां पे है। nifty अपने सेंट्रल पिवट लाइन के भी ऊपर है। वेल, nifty अपने एग्जैक्टली cpr के सपोर्ट पे है। सो, बहुत ज्यादा चांस है कि banknifty ने इवन दो अपना प्रीवियस डे लो जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है उसको ब्रेक किया है नीचे की तरफ, बट nifty अपने बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सेंट्रल पिवट लाइन पे है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा हाई प्रोबेबिलिटी है कि nifty सपोर्ट लेके ऊपर जा सकती है, जो banknifty को भी रिवर्स कर सकती है एंड banknifty भी ऊपर जा सकता है। वैसा ही एग्जैक्टली हुआ because even though banknifty ने अपना प्रीवियस डे लो ब्रेक किया, nifty बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे थी एंड nifty ने कहां पे एग्जैक्टली सपोर्ट लिया है, एग्जैक्टली अपनी सेंट्रल पिवट लाइन पे। जो cpr में तीन लाइनें होती हैं, जो बीच वाली लाइन होती है उसको सेंट्रल पिवट लाइन बोला जाता है एंड एग्जैक्टली अपने सेंट्रल पिवट लाइन पे nifty ने सपोर्ट लिया एंड वहां से कंटिन्यूसली ऊपर गई, जिसकी वजह से banknifty भी ऊपर गई एंड आपका वहां पे स्टॉप लॉस हिट हो गया। वेल, ऐसे मार्केट में मैंने बहुत बार बताया है बहुत सारे ऐसे फॉल्स ब्रेकआउट होते हैं, बट हम, हमें उन सब फॉल्स ब्रेकआउट से बचना है एंड जब भी हमें मार्केट अपॉर्चुनिटी दे हम वहां पे ट्रेड कर सकते हैं। इसके साथ साथ previous day high and low के बेसिस मैं एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी अपने यूट्यूब चैनल पर डालने वाला हूं, कल 11 बजे वो वीडियो आ जाएगी।
वो एक नो लॉस स्ट्रेटजी मैंने बताई है हंड्रेड परसेंट प्रूफ के साथ, पूरे प्रूफ के साथ मैं वो आपको वीडियो दिखाऊंगा एंड आप उसमें देख सकते हैं कि कैसे एक नया ट्रेडर भी जो अगर आज भी trading शुरू करता है, आज भी, आज से भी वो पैसा कमाना शुरू कर सकता है। एकदम गारंटी के साथ मैं वो पूरा वीडियो समझाने वाला हूँ। optionbuying करते हो, optionselling करते हो, फ्यूचर्स में ट्रेड करते हो, कुछ भी आप करते हो, बस वो जाइए ब्लाइंडली वो स्ट्रेटजी फॉलो करिए, हंड्रेड परसेंट आपको डेफिनेटली पैसा बनेगा, उस बात की मैं आपको गारंटी दूंगा। सो कल ग्यारह बजे वो वीडियो आ जाएगी एंड उसको आप देख सकते हैं एंड उससे कुछ सीख सकते हैं। सो, उसके बाद अगर आप देखेंगे वेल banknifty ने पहला अपना ब्रेकआउट किया प्रीवियस डे लो का, यहाँ पे हमने ट्रेड नहीं ली। अब मैं वेट कर रहा था कि प्रीवियस डे जो लो है अगर वो ऊपर की तरफ ब्रेक होता है एंड प्रीवियस डे लो अगर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट ऐड करता है, वहां पे मैं एक लॉन्ग की ट्रेड लूंगा। सो, यहाँ पे मैं एकदम तैयार था लॉन्ग की ट्रेड लेने के लिए, बट यहाँ पे दिक्कत क्या हुई, पहले जो टेन फिफ्टीन की कैंडल ने ब्रेक किया, हमने रिट्रेसमेंट का वेट किया एंड रिट्रेसमेंट के बाद ये जो आप टेन ट्वेंटी फाइव की कैंडल देखेंगे ना, ये बहुत ज्यादा बड़ी बन गई एंड अब ये इतनी ज्यादा बड़ी बन गई कि मैं यहाँ पे ट्रेड नहीं ले पाया, बिकॉज अगर मैं इस कैंडल के एंड पे टेन ट्वेंटी फाइव वाली कैंडल के एंड पे ट्रेड लेता एंड अगर मैं stop loss previous day low के नीचे रखता, देन आप देख सकते हैं स्टॉप लॉस अराउंड 85 86 पॉइंट्स का हो जाता, जो हम बिल्कुल भी नहीं रख सकते banknifty में। वेल banknifty में मैंने आपको बताया ही है 65 से 70 पॉइंट्स तक का ही स्टॉप लॉस आप रख सकते हैं अगर आप ऊपर की तरफ का ट्रेड ले रहे हैं। अगर आप नीचे की तरफ का ट्रेड ले रहे हैं देन आप थोड़ा और भी रख सकते हैं, बिकॉज जब भी मार्केट ऊपर जाती है प्रीमियम इतने ज्यादा इसमें स्पाइक नहीं होता, लेकिन जब भी मार्केट फॉल करती है बहुत ज्यादा स्पाइक होता है बिकॉज फियर बढ़ता है। सो अगर इस कैंडल के एंड पे, सो अगर टेन ट्वेंटी फाइव की कैंडल के एंड पे मैं ट्रेड लेता एंड अगर मार्केट अपने प्रीवियस डे लो को टेस्ट भी करता तो मेरा यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। एंड इसीलिए मैंने जो टेन ट्वेंटी फाइव की कैंडल है उसके एंड पे ट्रेड नहीं लिया। उसके बाद मैं वापस से वेट कर रहा था कि अगर मार्केट प्रीवियस डे लो तक आए, वहां पे वापस से रिट्रेसमेंट, वापस एक बुलिश कैंडल बनाए, मैं ट्रेड ले लूंगा। बट यहाँ पे क्या हुआ, अनफॉर्चुनेटली प्रीवियस डे जो लो है उस पे मार्केट आई नहीं, रिट्रेस एक बार भी नहीं हुई, जिसकी वजह से मैंने इतना बड़ा मूव मिस कर दिया। वेल आप देख सकते हैं कितना बड़ा banknifty में मूव आया है, वो मैंने मिस कर दिया बिकॉज मुझे यहाँ पे अर्ली एंट्री नहीं मिल पाई एंड यहाँ पे मुझे फोमो में नहीं आना था बिकॉज रूल्स तो बहुत ज्यादा स्ट्रिक्टली फॉलो करने हैं कि मैं कहीं भी रैंडमली ट्रेड ले लूँ। अगर मैं कहीं भी रैंडमली ट्रेड ले लेता, वेल ये तो अब आपको चार्ट क्लोज हो चुका है, मार्केट क्लोज होने के बाद आपको पता है कि मार्केट ऊपर गई है, लेकिन लाइव मार्केट में आपको कैसे पता कि मार्केट ऊपर ही जाएगी? हो भी सकता है ना कि मार्केट रिवर्स हो जाए एंड आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाए, देन वापस से मुझे अपने जर्नल में लिखना पड़ता कि once again I broke my rule. So इसलिए रूल्स मुझे ब्रेक नहीं करने थे एंड इसलिए मैं रिट्रेसमेंट का वेट कर रहा था, बट यहाँ पे रिट्रेसमेंट नहीं हुई, जिसकी वजह से मुझे banknifty में कोई भी ट्रेड नहीं मिली। एंड उसके बाद आप देख सकते हैं banknifty कंटिन्यूसली ऊपर गई है, बट यहाँ पे banknifty में मुझे कोई भी ट्रेड नहीं मिली। अब आ जाते हैं nifty में, nifty भी एक बार देख लेते हैं। सो nifty आप देखेंगे तो एग्जैक्टली अपने cpr के पे ही खुला था, वहां से कंटिन्यूसली ऊपर गया था।
बट यहाँ पे मैंने कोई भी ट्रेड नहीं ली बिकॉज वो रिस्की ट्रेड हो जाती एंड मेरे जो टेन trading पैटर्न है उसके हिसाब से मैं वेट कर रहा था एंड मुझे ट्रेड मिली। प्रीवियस डे हाई है, जैसे ही वो ब्रेक हुआ एंड जो 120 की कैंडल है बहुत ज्यादा एक हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप था जहां पे एक ट्रेड लिया जा सकता था, बट इवन देन मैंने यहाँ पे ट्रेड नहीं लिया। वेल, मैं आपको बताता हूँ ये क्यों हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप है, because previous day high break हुआ, रिट्रेस के बाद वापस एक बुलिश कैंडल बनी एंड स्टॉप लॉस अगर मैं कैंडल के नीचे रखता it is just 18 points. So Nifty में बहुत ज्यादा एक अच्छा सेटअप था जहां पे मैं ये ट्रेड ले सकता था, बट इवन देन मैंने यहाँ पे ट्रेड नहीं लिया। उसका कारण क्या है? वेल, nifty अगर आप देखेंगे 120 की कैंडल, सो 120 की कैंडल अगर मैं आपको banknifty दिखाऊं सो आपको एकदम क्लियर हो जाएगा कि मैंने क्यों ट्रेड नहीं ली। सो 120 की कैंडल अगर आप banknifty देखेंगे सो ये वाली आप कैंडल देख सकते हैं ग्रीन वाली। सो अब आप बताइए इस कैंडल के एंड पे क्या आपको मार्केट में banknifty में ऐसी सिचुएशन लग रही है कि banknifty ऊपर जा सकता है? बिकॉज 120 की कैंडल के इमीडिएटली एंड के बाद उसके इमीडिएटली ऊपर यहाँ पे वीकली पिवट है, उसके इमीडिएटली ऊपर यहाँ पे प्रीवियस डे हाई है, उसके इमीडिएटली ऊपर मंथली पिवट है। जब तीन तीन रेसिस्टेंस एक साथ हैं यहाँ पे आप ट्रेड नहीं ले सकते। वेल, मैं आपको बार बार बताता हूं कि आपको चार्ट क्लोज होने के बाद अब यहाँ पे लग रहा है कि सर अगर आपने यहाँ पे ट्रेड लिया होता तो बहुत अच्छा प्रॉफिट हो जाता एंड आपको इसलिए ट्रेड लेना चाहिए था। वेल, ये आप इसलिए बता पा रहे हैं बिकॉज मार्केट क्लोज हो चुकी है। सो लाइव मार्केट में आप कैसे प्रेडिक्ट कर पाएंगे कि banknifty इतने सारे रेसिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर जाएगा जो nifty को भी ऊपर लेके जा सकता है। इसी वजह से मुझे nifty में भी वेल, यहाँ पे एक ट्रेड ली जा सकती थी बट यहाँ पे मैंने ट्रेड नहीं ली बिकॉज अगर मैं ट्रेड लेता वो कंप्लीटली गैम्बलिंग हो जाती बिकॉज रूल्स के हिसाब से banknifty में इमीडिएटली वहां पे रेसिस्टेंस था जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस था एंड इसी वजह से मैंने nifty में भी आफ्टरनून में ट्रेड नहीं ली। सो मॉर्निंग में अगर हम देखेंगे वेल banknifty ने एक बहुत अच्छा फॉल्स ब्रेकआउट किया था, उस, सो उस फॉल्स ब्रेकआउट से मैं यहाँ पे बच गया। उसके बाद banknifty ने एक अपॉर्चुनिटी दी थी बट वो राइट एंट्री नहीं थी, बहुत ज्यादा बड़ा स्टॉप लॉस हो जाता है इसीलिए मैंने ट्रेड नहीं किया। एंड उसके बाद 120 की कैंडल ने भी बहुत अच्छी मूवमेंट दिखाई थी, एक बहुत अच्छा स्पॉट था ट्रेड लेने का, बट यहाँ पे भी मैंने ट्रेड नहीं लिया बिकॉज banknifty में बहुत ज्यादा इमीडिएटली रेसिस्टेंस था एंड जिसकी वजह से अनफॉर्चुनेटली मैं कोई भी ट्रेड नहीं ले पाया। वेल, यहाँ पे अब मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं खुश हो जाऊं कि मैंने अपने रूल्स बहुत अच्छे से फॉलो किए, या मैं दुखी हो जाऊं कि मैंने पहले महीने के पहले दिन ही इतना बड़ा मूव मिस कर दिया। वेल, ऐसे मूव, ये तो महीने का पहला दिन है, ऐसे मूव आपको बहुत बार मिलेंगे, बहुत सारी आपको अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी ट्रेड करने की, बट रूल्स आपको ब्रेक नहीं करने। सो वेल, जब मैं अपने प्रीवियस मंथ के सारे ट्रेड का एनालिसिस कर रहा था, मैंने ये एक बात नोटिस की है कि मेरे जो 50% से भी ज्यादा मेरे स्टॉप लॉस हिट हुए हैं वो सिर्फ इसीलिए हुए हैं कि मैंने अपने रूल्स फॉलो नहीं किए। एंड अगर मैं अपने रूल्स बहुत ही अच्छे से स्ट्रिक्टली फॉलो करता देन मैं अपने 50% से भी ज्यादा के स्टॉप लॉस बचा सकता था एंड वो मेरा प्रॉफिट में कन्वर्ट हो सकते थे। एंड इसलिए मैंने प्रीवियस मंथ से ये बात सीखी है कि कुछ भी हो जाए प्रॉफिट लॉस वो बात की बात है, वो तो ट्रेड के बाद का आउटकम है।
लेकिन सबसे ज्यादा जरूरी है मार्केट में अपने रूल्स फॉलो करना। अगर आप रूल्स बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं देन आज नहीं तो कल आप डेफिनेटली पैसा तो कमा ही लेंगे। एंड इसी वजह से आज मैंने कोई भी ट्रेड नहीं लिया। आप देख सकते हैं मेरी पोजीशन रिफ्रेश करने के बाद एकदम खाली, ऑर्डर बुक एकदम खाली, बिकॉज यहाँ पे मुझे अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, बट दैट्स फाइन। एंड अब वापस से मंडे आऊंगा, फ्रेश माइंड के साथ आऊंगा एंड ट्रेड करूंगा। अगर मेरे सेटअप के हिसाब से ट्रेड मिलेगी 100% ट्रेड करूंगा, लेकिन अगर ट्रेड नहीं मिलेगी मैं बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करूंगा। मैं फोमो में आके ट्रेड नहीं करना चाहता, बिकॉज ये मैंने अपनी प्रीवियस गलतियों से सीखा है कि बहुत ज्यादा गिल्ट होता है। सो उस गिल्ट में वापस ना आऊं, इसलिए बहुत ज्यादा स्ट्रिक्टली अपने रूल सब फॉलो करने हैं मुझे। एंड मैं आपको भी यही एडवाइस दूंगा कि आप सभी भी अपने रूल्स बहुत ज्यादा स्ट्रिक्टली फॉलो करिए। At the end of the day आपको सिर्फ रूल्स ही है जो आपको बचाएंगे और आपको कोई भी चीज मार्केट में नहीं बचा पाएगी। सो गाइज, इसके साथ साथ मेरा जो 10 Intraday Trading Pattern Course है वो ऑलरेडी लाइव है। एंड्रॉइड यूजर्स प्ले स्टोर पे ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, harshith bhardwaj उसका नाम है। एंड जो भी iOS यूजर्स है वो माई इंस्टीट्यूट डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें एक ORG कोड आता है dmvwwc, उसको डाल के आप मेरी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं एंड उसमें मेरे कोर्स का कंटेंट देख सकते हैं। अगर आपको वो कोर्स वर्थ लगता है देन डेफिनेटली उसको आप बाय कर सकते हैं। एक बात की मैं आपको गारंटी दूंगा, बहुत ज्यादा मजा आएगा एंड बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। So that's it about the video and let's meet in the next video then.